Good morning friends, welcome back to my new blog. और बताइए कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे और हम सब भी ठीक हैं। तो फ्रेंड्स अभी साढ़े नौ का टाइम हो रहा है और जस्ट अभी अभी बाबू गई है स्कूल अपने पापा के साथ आ, छोड़ने के लिए गए हैं रोड पर और पीछे अभी जो है सोया हुआ है। आज का जो ब्लॉग है वो बाबू के स्कूल जाने के बाद जो है स्टार्ट हो रहा है। और आज बाबू के स्कूल के लिए मैंने बनाए थे पनीर के पराठे। तो ये जो है थोड़ा सा अभी बचा है। तीन पराठे उसके लिए बनाए थे तो एक वो खाकर गई है, दो उसके जो है टिफ़िन में मैंने रख दिए हैं। चाय वगैरह बन गई है बट अभी मैंने नहीं पी है, हस्बैंड ने पी ली है। तो ये जो थोड़ा सा मिक्सचर बचा हुआ है तो सोच रही हूँ इसका एक पराठा बना लेती हूँ और मैं भी फिर जो है अपना चाय वगैरह पी लूँ और उसके बाद फिर आ, मैं बनाऊँगी खाना और खाने में बनाऊँगी मटर पनीर की सब्ज़ी। नाइट में हस्बैंड जो है पनीर ले आए थे तो वही उसके लिए मैंने पनीर के पराठे बना दिए और अब बनाऊँगी पनीर की सब्ज़ी। और आज ना सारी रात हो गया मेरे ना काफ़ी सिर में दर्द होता रहा, पता नहीं क्यों। पिछले व्लॉग में आ, मैंने शेयर किया ही था कि नाइट में ही जो है स्टार्ट हो गया था, फिर आ, बंद हो जाता, फिर होने लगता, बंद हो जाता, फिर होने लगता, इसी तरह पूरी रात हो गया, पता नहीं क्या। और एक तो ये मौसम चेंज हो रहा है ना, एकदम से धूप निकल आ रही है और एकदम से सर्दी हो जा रही है, कुछ इसकी वजह से भी अब जो है थोड़ा तबीयत वगैरह जो है ख़राब होंगी। तो मेरा भी कल से यही हाल है, काफ़ी जो है दर्द हो रहा था। अभी भी सुबह उठकर जो है मैंने बाम लगाया, उसके बाद ही फिर जो है मैं अपने काम में लगी थी। तो हस्बैंड जो है बाबू को छोड़ने गए हैं, छोड़कर आ जाएंगे, तब तक मैं अपना जो पराठा है वो बना लेती हूँ और जो चाय है वो गर्म कर लेती हूँ। फिर हस्बैंड भी चाय पी लेंगे और मैं भी जो है अपना ब्रेकफास्ट है वो कर लूँगी। तो चलिए चलते हैं फटाफट से किचन में और बना लेते हैं अपना पराठा, फिर अपना जो भी आगे का काम है वो बाद में करेंगे।
तो फ्रेंड्स मैं आ गई हूँ किचन में और फटाफट से यहाँ पर मैं जो पराठा है वो बना लेती हूँ। तो एक ही पराठा जो है बन रहा था तो एक मैंने बना लिया है। और इतने में जो है अभी जाग गया था और उसने मुझे देखा पराठा बनाते हुए तो वो भी आ गया किचन में। वो भी बोल रहा था पराठे के लिए, देखिए मेरे पास ही खड़ा हुआ है। तो बस एक मैंने पनीर का पनीर का पराठा था वो बना दिया था और एक सादा जो है अभी के लिए बना दूँगी। तो और इसी के साथ साथ जो है हस्बैंड भी आ गए थे थोड़ी ही देर में, तो फिर जो चाय थी वो भी मैंने रख दी थी गर्म होने के लिए। तो इधर जो है मेरे दोनों पराठे हैं वो बन गए हैं और जो चाय है वो भी गर्म हो गई है। तो बस दो कप मैं यहाँ पर मैं चाय निकाल लेती हूँ और साथ ही जो है पराठा ले लूँगी अपना भी अभी का। तो अभी तो जो है सॉस से ही खाता है, उसको काफ़ी जो है पसंद है सॉस के साथ पराठा। तो अभी तो जो है मैं ऐसे ही ले गई थी, बट फिर बाद में जो है उसने सॉस भी मंगा लिया था। तो यहाँ पर ब्रेकफास्ट वगैरह मेरा सब हो गया अब नंबर आ गया है लंच बनाने का। तो जैसे कि आपको बताया कि पनीर रखा हुआ था तो बस वही मटर पनीर की मैं सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर पनीर को मैंने कट कर लिया है और बाकी की सारी तैयारी भी मैंने कर ली है। अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर का जो पेस्ट है वो मैंने बना कर रख लिया है। बस गैस पर मैंने रख दी है कढ़ाई और कढ़ाई में जो ऑयल है वो डाल दिया है। ऑयल गर्म हो गया, उसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और साथ में डाल देंगे थोड़ी सी हींग। और जैसे ही जो जीरा है वो चटक जाएगा, उसके बाद मैं ये जो पेस्ट बनाया है ये इसमें ऐड कर दूँगी। और आपको मेरी वॉइस थोड़ी अलग लग रही होगी तो प्लीज़ थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि सर्दी की वजह से ना मेरा गला ख़राब है, तो इस वजह से जो है आवाज़ थोड़ा सा आपको अलग आ रही होगी। बहुत ज़ोर से जो है अब मुझे सर्दी हो रही है जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तब। तो देखिए यहाँ पर जो पेस्ट था वो मैंने डाल दिया है और थोड़ा सा उसमें पानी डाल दिया था। बस यहाँ पर जो मसाले हैं वो सारे मसाले जो है अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो वही नॉर्मल सारे मसाले जो हम यूज़ करते हैं वही सब मसाले मैंने जो है इसमें डाले हैं, अलग से एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है। जैसा कि आप सभी को जान पता ही है कि अब बहुत ही सिंपल सा जो है मैं पनीर की सब्ज़ी बनाती हूँ, कुछ भी अलग से जो है नहीं करती हूँ। बस मैंने नमक डाल दिया था। और यहाँ पर ना देखिए जब मैं वो चला रही थी ना तो एकदम से उसके छींटे मेरे मुँह पे आकर गिर गए थे, तो इतनी तेज़ जो है जल रहा था। तो फिर मैं चली गई थी तुरंत जो है मैंने मुँह धुला और मुँह धुलने के बाद फिर जो है अब मैंने उस पर थोड़ा सा एलोवेरा जेल लगाया, तब जो है मुझे आराम मिला। दो तीन जगह जो है उसके छींटे गिर गए थे ये जो मसाला था उसके। तो बस एलोवेरा जेल वगैरह लगा कर मैं आई और यहाँ पर इतने में हमारा जो मसाला था वो भी भुन गया था। उसमें मैंने मटर ऐड कर दी और बस जितना मुझे ग्रेवी करनी है उतना मैंने इसमें पानी जो है डाल दिया है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और एकदम सूखा भी नहीं करना है। और यहाँ पर जैसे ही पानी में उबाल गया इसमें ऐड कर देंगे हम कटा हुआ पनीर। अच्छे से इसको चला देंगे और बस चलाने के बाद इसको कवर कर कर हम पका लेंगे। तो थोड़ी ही देर में हमारी जो पनीर की सब्ज़ी है बनकर रेडी हो गई है। ग्रेवी अभी थोड़ी पतली लग रही है बट ठंडी होकर जो है ये गाढ़ी हो गई थी। और बस यहाँ पर मैंने डाला है ऊपर से गरम मसाला और बस साथ में डाल दूँगी कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया और बस इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स। और इसी के साथ हमारी जो मटर पनीर की सब्ज़ी है, सिंपल सी एकदम रेसिपी है, बनकर जो है रेडी हो गई है। और बस जल्दी से मैं यहाँ पर जो रोटियाँ हैं वो बना देती हूँ, क्योंकि हस्बैंड जो है नहा रहे हैं और मुझे ये था कि हस्बैंड नहाकर जैसे ही आएँ तुरंत मैं नहाने के लिए घुस जाऊँ, क्योंकि फिर मेरे नहाने के लिए दिक्कत हो जाती है अगर हस्बैंड चले जाते हैं तो। तो बस यहाँ पर मैंने चार रोटियाँ ही बनाई थी सिर्फ हस्बैंड के लिए और बस चार रोटियाँ बनाकर मैंने उनमें जो है घी लगा दिया है। तो बस उनके लिए रोटी रेडी कर दी है, सब्जी ऑलरेडी रेडी है ही, तो वो नहाकर रेडी होकर जो है खाना खा लेंगे। इतने में जो है मैं नहा लूँगी, जब तक वो खाना वगैरह खाएंगे रेडी होंगे तो जो है मैं नहा लूँगी, तो फिर मेरे लिए ये दिक्कत नहीं होगी, वरना फिर मुझे वेट करना पड़ता है कि कब जो है अभी सोए, कब फिर जो है मैं।
नहाऊँ। और कभी कभी ऐसा होता है कि वो सोता ही नहीं है, शाम के टाइम में सोता है, तो फिर मेरे लिए ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो बस यहाँ पर हस्बैंड के लिए रोटियाँ रख कर मैं चली गई थी नहाने के लिए। इतने में हस्बैंड ने खाना जो था वो खा लिया और अब वो जा रहे हैं ऑफिस और मैं नहा कर आ चुकी हूँ। और देखिए यहाँ पर कितनी तेज़ हवा चल रही है, बहुत तेज़ जो है इन दिनों हवा चल रही है। धूप तो निकल आती है बट उससे भी तेज़ जो है हवा चलती है और इसी की वजह से जो ना अब थोड़ा बीमारी का डर है, क्योंकि इसी टाइम पे हम लोग लापरवाही कर देते हैं तो यही जो है बीमारी बन जाती है। जैसा कि जो है मुझे हुआ है इस टाइम बहुत सर्दी हो रही है, तो ये थोड़ा इस टाइम जो है ध्यान रखने की ज़्यादा ज़रूरत होती है, ज़्यादा एक्स्ट्रा की ज़रूरत, केयर की ज़रूरत होती है। तो देखिए हस्बैंड के जाने के बाद जो है मैंने जो बाकी की बची हुई रोटियां थी वो सब मैंने बना कर रखी और फिर जो है जो बर्तन सारे थे वो मैंने सिंक में डाल दिए हैं धुलने के लिए। और अब नंबर आ गया था यहाँ पर जो है किचन को क्लीन करने का। तो पहले सूखे कपड़े से ही मैंने जो है पूरा किचन को गैस को अच्छे से क्लीन कर दिया और उसके बाद जो है कपड़े को मैंने कर लिया था थोड़ा सा गीला और बस गीले कपड़े से मैं जो है पूरा अच्छे से गैस को और किचन काउंटर को पूरा अच्छे से कर दूँगी क्लीन और उसके बाद झाड़ू वगैरह लगाकर फिर जो है जो बर्तन हैं वो धुलूँगी। तो बस यहाँ पर सब मैंने अच्छे से कर दिया है क्लीन और अब नंबर आ गया है बर्तन धुलने का। तो बस जल्दी से जो बर्तन है वो मैं धुल कर रख देती हूँ और इसी के साथ ही मेरे जो सारे काम हैं वो हो गए हैं। बस थोड़ा जो है मटर वगैरह रखी है वो मुझे छील कर रखनी है, तो फटाफट से ये काम निपटा लेते हैं और फिर उसके बाद अपना जो वो काम है वो करेंगे।
तो फ्रेंड्स अब जो है साढ़े बारह का टाइम हो रहा है और मेरे घर के जो भी काम थे वो सब हो गए हैं। मशीन वगैरह जो है आज लगानी नहीं है क्योंकि कल ही मैंने का, काफ़ी सारे जो कपड़े थे वो धुल दिए थे। और यहाँ पर देखिए अभी जो है लेटा हुआ दूध पी रहा है और सुबह मुझे लग रहा था कि मेरी ही जो है तबीयत गड़बड़ है। मेरे जैसे कि आपको बताया कि रात भर मेरे सिर में दर्द होता रहा, बट सुबह जो है अभी जागा ना तब से वो भी ऐसा ही था। फिर जो है आ, उसको पॉटी आई, उसके बाद से ना वो कई बार जो है पॉटी कर चुका है, थोड़ी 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 जो है आ, हल्के हल्के ऐसा लग रहा है उसको जो है लूज मोशन हो गए हैं। सुबह से जो है डायपर पहना के रखी हूँ और कई डायपर जो है बिगाड़ दिए हैं उसने। और यही है बस थोड़ा थोड़ा सा जो है आ, आ रही है, तो इसको भी शायद जो है सर्दी लग गई है। और कल यही था कि मौसम तो ऐसा हो गया है, धूप निकल रही है बट हवा चल रही है ना, तो वही थोड़ी सी जो है लापरवाही हो गई, क्योंकि कल मेरा भी काम थोड़ा बाहर का ज़्यादा था, ब्लॉग में आपने देखा ही होगा। उसके बाद कपड़े वगैरह भी मैंने बाहर ही बैठ के फ़ोल्ड किए, इतने में अभी भी जो है बाहर ही खेलता रहा। फिर बाबू ट्यूशन चली गई तो वो काफ़ी रो रहा था, तो फिर मैं उसको बाहर जो है पार्क में घुमाने के लिए ले गई।
तो उसको सौ शूज़ सॉक्स वगैरह तो मैंने सब पहना दिए थे, बट कैप उसने नहीं पहनी और मैं तो जो है आपको पता ही है पहनती ही नहीं हूँ, तो वही शायद हवा लग गई। तो हम दोनों ही माँ बेटे जो है गड़बड़ा गए हैं। अभी मुझे तो आराम है, मेरे तो सिर में ही दर्द हुआ था सुबह, बट उसको जो है हल्का जो है लूज़ मोशन मुझे लग रहा है, शायद सर्दी की वजह से ही हो गई है। तो सुबह से परेशान कर रहा है, खेल भी नहीं रहा है। तो अभी जो है मैंने दूध दिया है सुबह से, अब जो है दूध पी रहा है क्योंकि उसका भी मन नहीं हो रहा है, उसकी भी तबीयत ऐसी ही है। तो बाकी के सारे काम तो हो गए हैं। बस यहाँ पर देखिए मैंने ये हरी प्याज जो हस्बैंड कल लेकर आए थे और मटर रखी हुई है। बाकी की सब्ज़ी तो मैंने नाइट में ही धुल कर रख दी थी और वो सुबह मैंने फ्रिज में लगा दी। वैसे तो प्याज भी मैंने धुल दी थी, बट ये है कि ये मुझे साफ़ करनी है, उसके बाद ही मैं इसे फ्रिज में रखूँगी। और मटर छील कर जो है मटर रखनी है। तो और सब काम तो हो गए हैं, तो सोचा बैठे बैठे यही कर लूँ, बट उससे पहले सोचा आप सभी से बात कर लेती हूँ। तो अब ये जो सर्दी है ना जाती हुई, यही जो है इसी में लापरवाही हो जाती है ना, तो तबीयत ख़राब हो जाती है। आती और जाती सर्दी ही जो है नुकसान देती है। तो थोड़ा ध्यान रखिए अपना, अपने बच्चों का, यही जो लापरवाही है यही नुकसानदेह हो सकती है। जैसे कि मुझे भी जो है सिर दर्द तो हुआ ही था हल्का हल्का, मुझे ऐसा लग रहा है कि सर्दी सी हो गई है और अभी भी परेशान है। तो दोनों की ही जो है तबीयत थोड़ी गड़बड़ा गई है थोड़ी सी लापरवाही की वजह से। तो चलिए शाम तक देखते हैं। वैसे कई बार ऐसा होता है कि थोड़ा बहुत होता है, दो चार बार पोटी होती है, फिर आराम मिल जाता है। शाम तक देखते हैं, अगर ठीक रहता है तो तो ठीक है, वरना फिर मेडिसिन वगैरह दिला देंगे। और मेरा सिर दर्द का तो ये है कि मैं बाम वगैरह लगा लेती हूँ तो आराम मिल जाता है। अभी तो फ़िलहाल ठीक है सुबह से। तो चलिए फटाफट से अपना ये काम भी निपटा लेती हूँ, क्योंकि इसमें भी मुझे काफ़ी टाइम जो है लगने वाला है मटर वगैरह छीलने में और प्याज साफ़ करने में। और उसके बाद फिर थोड़ा बहुत अपना वीडियो वगैरह एडिट करूँगी, जो भी वीडियो शूट की हैं। तो चलिए फ़िलहाल के लिए तो मैं रखती हूँ।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बैठ गई हूँ और बस यहाँ पर सबसे पहले ये जो प्याज है हरा वाला, इसको साफ़ कर कर जो है फ्रिज में रख दूँगी। तो फिर ये रहता है चीज़ें साफ़ सुथरी धुली हुई रखी होती हैं ना, तो जब बनाना हो आराम से बना लो, अच्छे से पॉलीथीन में रख दो तो ये जो है काफ़ी दिनों तक चल जाती हैं, ख़राब नहीं होती हैं। तो बस ये मैं साफ़ करके रखूँगी और इसके बाद फिर जो मटर है वो भी छील कर जो है मैं रख दूँगी फ्रिज में। और बस उसके बाद फिर जो है थोड़ा बहुत जो है अपना एडिटिंग वगैरह करूँगी या फिर सोच रही हूँ थोड़ा आराम ही कर लूँ, क्योंकि तो देखूँगी अगर एडिटिंग करूँगी तो एडिटिंग कर लूँगी, वरना अभी सो जाएगा तो उसी के साथ थोड़ा जो है आराम कर लूँगी। और अभी के लिए इस ब्लॉग को यहीं पर करूँगी एंड। आशा करूँगी आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो लाइक कर लीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।